Hello everyone, welcome back to my channel. तो ये देख के कुछ याद आया, अचार, भुजिया और पराठा। तो आज बनाएंगे leftover daal से पराठा, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है और बहुत मज़ा आती है, स्पेशली अगर आप चाय के साथ खाओ या शाम को। तो अगर आपके पास भी दाल बच जाती है तो आप इस पराठे को ट्राई कर सकते हो और हर मारवाड़ी हाउस में जो बनता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने आटा लिया है और कसूरी मेथी, हरी मिर्च, घिसा हुआ अदरक, अजवाइन, जीरा और नमक। अब इन सबको एक एक करके इसमें ऐड करते जाएंगे। और हाँ, अगर आप चैनल पर नए हैं तो please like, share and subscribe ज़रूर कर देना और कमेंट करके बताना कौन कौन जो है वो देख रहा है, कौन कौन से स्टेट से। अब सबको ऐड करते जाएंगे। यहाँ पे मैंने अदरक डाली है सबसे पहले, और उससे पहले मैंने डाली थी कसूरी मेथी, और फिर उसके बाद मैंने इसमें डाला था ये है अजवाइन। उसके बाद डालेंगे जीरा, अजवाइन को थोड़ा सा क्रश करके डालिएगा। और फिर उसके बाद मैंने डाला था नमक, हरी मिर्च, और इन सबको अच्छे से जो मिक्स कर देंगे। ये देखिए अच्छे से खूब मिक्स कर देंगे आटे में दाल डालने से पहले, ताकि सारी चीज़ें जो हैं आटे में अच्छे से मिक्स हो जाएं। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और सॉफ्ट भी बनता है। आप चाहो तो थोड़ा सा घी भी इसमें डाल सकते हो और या तेल, जो भी आप प्रेफर करते हो। अब जो हमारी बची हुई दाल है सुबह की, वो डाल देंगे। इसमें पानी अगर आपको रिक्वायरमेंट हो तो डाल सकते हो, और ना ये दाल से बहुत आसानी से गुथ जाता है। देखिए अब सारे आटे को अच्छे से लगा लेंगे। जैसे जैसे रिक्वायरमेंट पड़ती जाएगी वैसे वैसे दाल डालते जाएंगे। और ये देखिए हमारा आटा जो एकदम से गुथ के तैयार है, बहुत ज़्यादा नरम नहीं है, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं लगाना, जो मीडियम रोटी के लिए आटा लगाते हैं वैसा ही लगाना है। और ये देखिए आटा तैयार है। अब इसकी एक छोटी सी लोई ले लेंगे। आप पेड़ा जो है अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हो, लेकिन मैंने एक जो मीडियम साइज़ का जो जितना बड़ा पेड़ा यूज़ किया जाता है पराठे के लिए, मैंने वो वाला लिया है। इसको गोल गोल कर लेंगे और अब इसका पराठा बनाएंगे। आप चाहें तो तिकोना पराठा बना सकते हो या फिर रेक्टेंगल भी, जिस तरीके का आप बनाते हैं आप उस तरीके का जो है पराठा बना सकते हो। मैं तो आज गोल वाला बनाऊंगी क्योंकि हमारे घर में ये बना था। और मैंने इसमें घी लगाया, इसमें मैंने आटा नहीं लगाया है, इसमें घी से बनाया है। कुछ लोग घी से बनाते हैं, तो जो मैंने पहला पराठा बनाया था वो मैंने घी लगा के बनाया था, देखिए। और ये बन गया है। अब हमारा उधर तवा भी है जो गर्म हो रहा है, तो ये तवा देखिए अच्छे से गर्म हो गया है। मीडियम रखनी है आँच, बहुत तेज़ नहीं वरना पराठा जो है वो जल जाएगा। बस अब इसको पलट देंगे। और अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च भी डाल सकते हो। मैंने लाल मिर्च नहीं डाली है क्योंकि मेरे घर में लोग नहीं खाते। और देखिए एक तरफ से पराठा जो है सिक गया है। अब दूसरी तरफ पलट लेंगे और पलटने के बाद अब इसमें लगाएंगे घी। आप चाहो तो तेल भी लगा सकते हो या जो भी तेल, घी, बटर जो भी आप प्रेफर करते हो आप लगा सकते हो। हमारे घर में तो घर का ही घी होता है तो मैंने इसलिए घी लगाया है। और फिर दूसरी साइड भी जो है घी लगा देंगे। और ये देखिए थोड़ा सा पहला वाला पराठा थोड़ा जल गया था, दूसरा वाला बहुत ज़्यादा अच्छा बना था। बस अब इसको दबा के सेक लिया है। ये पराठा पहला वाला तैयार है। अब चलिए दूसरा वाला पराठा बना लेंगे इसी तरह।
बहुत ज़्यादा हेल टेस्टी लगता है, तो आप भी ट्राई कर सकते हो। ये देखिए दूसरा वाला पराठा, इसी तरह सारे पराठे बना लेंगे। इसमें भी तेल घी लगा लेंगे, मुंह से पता नहीं क्यों तेल निकल रहा। देखिए ये वाला ज़्यादा अच्छा बना था पहले वाले से। और आँच जो है मीडियम रखिएगा, बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं और बहुत ज़्यादा धीरे नहीं, मीडियम आँच होनी चाहिए। और इसको इस तरह से दबा दबा के सेकते रहेंगे ताकि चारों तरफ से किनारे जो हैं अच्छे से सिक जाएं। तो ये देखिए हमारा अब ये दूसरा पराठा भी जो तैयार हो गया। अब चलेंगे सर्व करने की ओर। तो मैंने एक प्लेट में निकाल लिया था सबसे पहले इसको, और उसके बाद मैंने इसमें रखा था हाँ, अचार, थोड़ी भुजिया और चाय। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, मज़ा आती है भुजिया के साथ। आप इसके साथ पा-, पापड़ भी रख सकते हो। तो हमारा एकदम बढ़िया वाला आ, नाश्ता बोल सकते हो या इवनिंग स्नैक्स तैयार है। तो अगर चैनल पे पहली बार आए तो please like share and subscribe कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना और रेसिपी बना के फीडबैक ज़रूर देना। Thank you.